सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? हाँ जी मित्रों, finally we are done with our CA inter audit paper and I am sure आपके चेहरे पे भी काफी अच्छी स्माइल रही होगी जब आपने पेपर करा होगा। स्टार्टिंग में देखने में पेपर थोड़ा अजीब सा लगता है, ऐसा लगता है और स्टार्टिंग में कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, बट जैसे जैसे आप रीड करना शुरू करते हो इन द 15 मिनट्स आपको रियलाइज होता है कि यार पेपर अच्छा तो है, पेपर अच्छा तो है। अब हमको देखी देखी चीजें लग रही है and we can easily score well and this paper is you can say of average category. ये कहीं ना कहीं एवरेज कैटेगरी का पेपर है, बहुत आसान भी नहीं बोल सकते, बहुत टफ भी नहीं बोल सकते। अगर आपने पिछले तीन दिन में, अगर आपने पिछले पिछले तीन दिन में अच्छे से प्यारी की तैयार, प्यारी की थी, प्यारे तरीके से अच्छी तैयारी करी थी in the last three three days, तो I am sure आपका पेपर काफी अच्छा गया होगा। If I talk about the level of the paper, as I told you, थोड़ा एवरेज कैटेगरी में डालेंगे। कहीं ना कहीं कुछ चीजें ऐसी थी जो आईसीएआई ने इंडिकेशन दे दी थी इन द एमटीपी कि हम थोड़ा सा अकाउंट से रिलेटेड पूछ सकते हैं, हम थोड़ा लॉ से रिलेटेड पूछ सकते हैं, तो वो उन्होंने पूछा। तो जो बच्चे अभी ग्रुप वन दे के आए थे, नया नया एकदम गरम गरम ग्रुप वन दे के आए, तो उनको तो सेक्शन 53 ऑफ डिस्काउंट वाली चीजें याद रहेंगी, ठीक है। और जिन्होंने ए एस टेन वगैरह पढ़ रखा है पीपी, उनको पता रहेगा पीपी की कॉस्ट में क्या नहीं आता। और जो अकाउंट्स वाले नहीं है उनके लिए थोड़ी सी उसमें डिफिकल्टी आई होगी। But overall if I look at from the audit scenario, मुझे जितना समझ आता है क्लास में जितनी चीजों का हमने रट्टा लगाया था, I think that would be the right word, हाँ, जितनी चीजों का समझ के रट्टा लगाया था, वो जो चार चार पांच पांच पॉइंट्स याद करने में हमने मेहनत करी थी यूजिंग those memory techniques, मुझे पूरा विश्वास है आपको फायदा तो हुआ होगा। और अगर हुआ तो do let me know in the comments, because I am sure आपका ये पेपर काफी अच्छा गया होगा। I am not wasting your time in discussing the whole paper, because अभी आपके पास एफएम और एसएम के लिए 1.5 डेज ही है। audit का जो थ्री डेज था वो तो चलो यार ठीक है, बट एफएम एसएम के लिए 1.5 डेज ही है and I want all of you to give your best. बाकी आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा, जो भी आपने बच्चों ने क्लासेस अटेंड करी, जिन बच्चों ने यूट्यूब रिविजन्स की मदद ली और आपने नोट्स और क्वेश्चन बैंक यूज किए, please let me know in the comments कि आपको पेपर देने के बाद कैसा फील हो रहा था, how were you feeling after that. And yes, बस अब आपको एक पेपर और देना है अपना एफ एम एस एम, और उसके बाद आपके सीए फाइनल की जर्नी शुरू हो जाएगी। So wishing you the best for the paper ahead and I am sure कहीं ना कहीं ये पेपर लिख के भी आपको मजा आया होगा। मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि जो भी आपका फीडबैक है, अप्रिसिएशन है, do share in the comments, because that is my motivation. मुझे वो पढ़ के काफी अच्छा लगेगा। बाकी तो wishing you the best and yes, see you soon, see you soon in CA final audit. Picture अभी बाकी है मेरे दोस्त, पिक्चर अभी बाकी है, लगे रहो।